देखिए, कल के सेशन में हम लोगों ने डिस्कस किया कि भाई एक्सेप्शन होता क्या है और एक्सेप्शन को रिप्रेजेंट करने के लिए एक्सेप्शन क्लासेस हमारे पास बनाए गए हैं। कुछ कॉमनली यूज्ड एक्सेप्शन के बारे में भी मैंने आपसे डिस्कशन किया कि भाई ये हमारे अर्थमेटिक एक्सेप्शन होता है, ये नल पॉइंटर एक्सेप्शन होता है, ये नंबर फॉर्मेट एक्सेप्शन होता है। ठीक है, कुछ एक्सेप्शन क्लासेस के बारे में भी हमने डिस्कशन किया। तो एक्सेप्शन और एक्सेप्शन से रिलेटेड क्लासेस, एक्सेप्शन के टाइप जिसको आप बोल सकते हो, वो सब कुछ हमने डिस्कस कर लिया था। आज हम पूरा प्योर एक्सेप्शन हैंडलिंग करने जा रहे हैं। ठीक है, तो मैंने आपको लास्ट टाइम पे बताया था कि भाई एक्सेप्शन हैंडलिंग का मतलब कि भाई अगर हमारे प्रोग्राम में ऐसे बहुत सारे लाइन लिखी गई हैं और किसी एक दो लाइन में प्रॉब्लम आ गई और उस लाइन के आने से प्रोग्राम हमारा टर्मिनेट हो जा रहा है, तो हमारा रेस्ट ऑफ कोड हमारा मेंटेन हो पाए, चल पाए, इसलिए हम क्या करते हैं भाई एक्सेप्शन हैंडलिंग करते हैं। तो कैसे करते हैं उसके बारे में हम बात करते हैं। देखिए, जावा कहता है कि भाई जब भी आप अपना कोई प्रोग्राम लिखिए, जावा कहता है कि जब भी आप कोई अपना प्रोग्राम लिख रहे हैं तो ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आपको अपना कोड देख के लिखना है और इस तरह से लिखना है कि उसमें एक्सेप्शन हैंडल कर लिया जाए। अच्छा, ये जो प्रोग्राम था जो मैंने आपको यहाँ पे बनाया था, आपने लिखा enter first number, enter second number, पहला नंबर हमने कुछ दे दिया, दूसरा नंबर कुछ दे दिया और गलती से दूसरा नंबर हमने ज़ीरो दे दिया, तो टेन डिवाइड बाई ज़ीरो करके हमारे प्रोग्राम में एक्सेप्शन आ जाता है और जिसके आने से हमारा प्रोग्राम एबनॉर्मली टर्मिनेट हो जाता है। तो कल परवेज का यहाँ पे क्वेश्चन था कि सर ये जानबूझ के आप टेन डिवाइड बाई ज़ीरो करके एक्सेप्शन ला दे रहे हो, तो क्या ऐसे ही एक्सेप्शन हैंडलिंग होती है, यही चीज़ होती है? तो मैं आपको बताऊं, ये एक कंडीशन है, एक सिचुएशन आपके लिए रेज करा गया है। ऐसा कुछ नहीं होता है कि यही सिचुएशन हो सकता है। प्रोग्राम में आप प्रोग्राम बना रहे हो, आप एप्लीकेशन बना रहे हो, तो एप्लीकेशन में किसी भी टाइप की एबनॉर्मल सिचुएशंस हो सकते हैं। ठीक है, वो एबनॉर्मल सिचुएशन कुछ भी हो सकता है, मतलब किसी भी टाइप का हो सकता है। आप तो एक सॉफ्टवेयर बना के दे देते हो, सॉफ्टवेयर को एंड यूजर चलाता है, एंड यूजर से टेस्ट करता है, एंड यूजर इसे यूज करता है। तो एंड यूजर जो वैल्यूज पास करेगा उसके अंदर, वो उसकी इच्छा है कि क्या करेगा। कोई ज़रूरी नहीं है कि यही प्रोग्राम हो, किसी अब कोई दूसरा प्रोग्राम होगा उसमें कुछ और काम हो रहा होगा, है ना, तो उसके अंदर कुछ ऐसे प्रॉब्लम आ सकते हैं जो आपने एक्सपेक्ट नहीं करा होगा। तो कहने का मतलब प्रॉब्लम कुछ भी हो सकती है, एक्सेप्शन कुछ भी हो सकती है ना। तो जावा कहता है कि ये डेवलपर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि प्रोग्राम को इतना ध्यान से लिखे, इतने अच्छे से लिखे, तो समझ के लिखे कि प्रोग्राम में अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो उसको हैंडल कर लिया जाए। अब जैसे इस सिचुएशन की बात करते हैं कि इस सिचुएशन में हम प्रोग्राम को कैसे हैंडल करेंगे, प्रोग्राम कैसे रन करेंगे। तो यहाँ पे कहानी कुछ ऐसे होती है कि भाई जावा कह रहा है कि भाई अगर आपके प्रोग्राम में जहाँ पे भी आपको लग रहा है एक्सेप्शन आने के चांसेस हैं, ध्यान से समझिएगा, जहाँ पे भी एक्सेप्शन आने के चांसेस हैं उस पर्टिकुलर जगह को आप ट्राई ब्लॉक के अंदर डाल दो।
तो मुझे लग रहा है कि यहाँ पे प्रॉब्लम नहीं आएगी, यहाँ नहीं आएगी, यहाँ नहीं आएगी, बट ये इस वाले सेक्शन में प्रॉब्लम आ सकता है, तो मैं इसको ट्राई ब्लॉक में डाल दिया। तो अगर आपसे कोई पूछता है क्वेश्चन कि what is the use of try, या हम ट्राई ब्लॉक क्यों यूज करते हैं, ट्राई का क्या यूज होता है, तो try block contain those set of statement, those set of instruction in which exception may occurs, है ना। मतलब ट्राई ब्लॉक के अंदर वो हम स्टेटमेंट रखते हैं जहां पे एक्सेप्शन ऑकर हो सकता है, जहां पे एक्सेप्शन आने के चांसेस हैं। समझ में आई बात? तो वो सारे स्टेटमेंट, वो एक स्टेटमेंट, वो दो स्टेटमेंट, या वो दस स्टेटमेंट, या वो सौ स्टेटमेंट आप ट्राई ब्लॉक के अंदर डाल दीजिए जहां पे एक्सेप्शन आने के चांसेस हैं। तो what what try block contains, try block contains those set of statement या those set of instruction in which exception may occurs. जहां पे भी एक्सेप्शन ऑकर्स हो सकता है, जहां पे भी एक्सेप्शन आने के चांसेस हैं, उसको आप ट्राई ब्लॉक के अंदर डाल दीजिए। ठीक है। अगर सपोज करिए कि आपने उसको ट्राई ब्लॉक के अंदर डाल दिया तो फिर क्या होगा? तो ट्राई ब्लॉक के साथ कैच होना बहुत जरूरी है। अगर कैच नहीं लिखोगे तो एरर आ जाएगा। देखो यहाँ पे एरर आ रहा होगा कि भैया try must be followed by either finally और कैच, है ना। देखो लगा syntax error, insert finally to complete the try statement, है ना। तो मतलब यहाँ पे या तो कैच लगाइए, C A T C H, catch को लिखने का सिंटैक्स होता है, ओपनिंग क्लोजिंग करिए, ऐसे लिखिए, ठीक है। या तो कैच लिखिए या तो फाइनली लिखिए। अच्छा, कैच के अंदर क्या लिखना होता है हमें? अब देखो यहाँ पे किस टाइप की एक्सेप्शन आ रही है, जिस भी टाइप की एक्सेप्शन आ रही है हमें तो पता नहीं है ना। अर्थमेटिक हो सकती है, नंबर फॉर्मेट हो सकती है, नल पॉइंटर हो सकता है, लेकिन अभी देखने से लग रहा है कि मैथमेटिकल प्रॉब्लम है तो अर्थमेटिक एक्सेप्शन आ सकती है। तो अगर आपको लग रहा है अर्थमेटिक एक्सेप्शन आ सकती है तो उसको ही रिप्रेजेंट करने के लिए उसी नाम से ही हमारे पास क्लास होती है, यानी हमारे पास क्लास होती है अर्थमेटिक एक्सेप्शन नाम से ही। तो कैच के अंदर हमें लिख देना है अर्थमेटिक एक्सेप्शन और वेरिएबल का नाम। ये पूरा ट्राई कैच का सिंटैक्स है, ये आपको मतलब लिखना होता है, ये तरीका होता है, ऐसे आपको लिखना ही, ऐसे आपको करना ही है। ठीक, चलिए अब जरा इस पूरे स्टेटमेंट को डिटेल में समझते हैं कि अगर ऐसा आप लिखते हो तो ऐसे लिखने से क्या फायदा होता है या क्या होता है। देखिए, जब आप कोई भी एप्लीकेशन बना रहे हो, कोई भी प्रोजेक्ट बना रहे हो, कोई भी काम कर रहे हो, आपके किसी भी प्रोजेक्ट में, किसी भी एप्लीकेशन में अगर सपोज करो कि आपने आ, आपने आपके प्रोग्राम में दस स्टेटमेंट है जहां एक्सेप्शन आने के चांसेस हैं, और उस दस स्टेटमेंट को आपने ट्राई ब्लॉक में डाल दिया, तो ट्राई ब्लॉक में डालने से फायदा क्या होता है, अब जरा ध्यान से समझिएगा, ठीक है। अगर आपने किसी भी स्टेटमेंट को ट्राई ब्लॉक में डाल दिया तो उससे फायदा यह होता है कि जेवीएम रन टाइम पे चेक करता है। जैसे मान लो कि ट्राई ब्लॉक में आपने इसे डाल दिया और यहाँ पे एक्सेप्शन आ गई, है ना। अब ये एक्सेप्शन किस टाइप की आई ये तो हमें पता नहीं है, तो जेवीएम रन टाइम पे ये चेक करने जाता है कि भाई इस एक्सेप्शन का टाइप क्या है।
चेक करने जाएगा तो जेवीएम के अंदर प्रोग्राम पड़ा होगा जो इसका टाइप को चेक करेगा। अच्छा, एक्सेप्शन अर्थमेटिक है तो क्या इस नाम से कोई हमारे पास एक्सेप्शन क्लास बनाई गई है? हाँ है भाई, अर्थमेटिक एक्सेप्शन नाम से ही हमारे पास जे मतलब पूरी एक्सेप्शन हायरार्की में एक क्लास होती है। अगर आप देखो एक्सेप्शन क्लासेस की हायरार्की, आपको दिखाता हूं, exception classes, classes in hierarchy in Java. तो एक्सेप्शन क्लासेस की पूरी हायरार्की है जिसमें बहुत सारी क्लासेस हैं, है ना। और अगर बढ़िया हायरार्की आप देखना चाहते हो तो यहाँ पे बहुत सारे हैं, मैं आपको बना भी सकता हूँ, लेकिन ठीक है, कोई भी यहाँ से हम ओपन कर लेते हैं। से मैंने यहाँ पे ओपन ये कर लिया। चलिए अब देखिए यहाँ पे ध्यान से, <clears throat> ये हमारी एक्सेप्शन क्लास है, है ना, एक्सेप्शन क्लास की सॉरी हायरार्की है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखिए तो एक, अच्छा ये थोड़ा सा अभी लोड होने में टाइम लग रहा है, आपको अभी विजिबल नहीं हो रहा होगा, हम्म, अभी ये लोड हो जाएगा। ये देखिए अब लोड हो गया, ठीक है। देखिए सबसे टॉप मोस्ट क्लास है थ्रोएबल, फिर है एक्सेप्शन और इधर एरर है। एरर के अंदर एरर क्लासेस और एक्सेप्शन के अंदर एक क्लास है रन टाइम एक्सेप्शन। अच्छा, रन टाइम एक्सेप्शन के अंदर ही ये आता है class not found, null pointer, arithmetic, ठीक है। तो देखिए अर्थमेटिक नाम की क्लास है या नहीं है। तो ऐसे आपको हर टाइप के एक्सेप्शन को रिप्रेजेंट करने के लिए, अब जहां एरो बनाया, जैसे, जैसे एक है index out of bound exception और उसके अंदर ये एरो बना के लिखा है error index out of bound exception, इसका मतलब ये जो क्लास है इसकी चाइल्ड क्लास है, यहाँ इनहेरिटेंस हो रहा है, समझ रहे हो, यहाँ इनहेरिटेंस हो रहा है, ठीक है। तो मतलब यहाँ पे कहने का ये सेंस है कि हमारे एक्सेप्शन क्लासेस के अंदर जो टाइप की एक्सेप्शन आती है उस एक्सेप्शन को रिप्रेजेंट करने के लिए उसके करस्पॉन्डिंग हमारे पास एक्सेप्शन क्लास अवेलेबल है, राइट। तो इसने देखा भैया इसका टाइप अर्थमेटिक है, अर्थमेटिक नाम की क्लास होती है। तो आपने कहा सर अगर ऐसा कोई एक्सेप्शन आ जाए जिसके नाम से हमारे पास कोई क्लास ही नहीं हो तो क्या होगा? तो ऐसा आ ही नहीं सकता है, क्योंकि हर वो एक्सेप्शन या तो फिर क्लास नॉट फाउंड एक्सेप्शन आ जाएगा, ऐसा भी हो सकता है भैया, उसके लिए एक और एक्सेप्शन आ जाएगा जिसका नाम है क्लास नॉट फाउंड एक्सेप्शन, ठीक है। तो हर वो एक्सेप्शन जो भी हमारे प्रोग्राम में आता है उस पर्टिकुलर चीज़ के लिए या उस पर्टिकुलर, अ, नाम से हमारे पास कोई ना कोई एक्सेप्शन क्लास अवेलेबल है। तो उसने देखा रन टाइम पे अर्थमेटिक एक्सेप्शन हमारे पास एक क्लास है, उसका उसने बना दिया ऑब्जेक्ट। उसका क्या बना दिया उसने? ऑब्जेक्ट।
बात समझ में आ रही है? तो वो ऑब्जेक्ट रन टाइम पे जब बन जाता है, बनाने के बाद उस ऑब्जेक्ट को जेवीएम क्या करता है, फेंकता है, हमारे प्रोग्राम में फेंक देता है उसे, है ना, उठा के, ठीक है, थ्रो कर देता है आप बोलो उसे। तो उस ऑब्जेक्ट को हमें संभाल के रखने के लिए एक कैच ब्लॉक बनाना पड़ता है, है ना। तो इससे हमारे प्रोग्राम में एक, अच्छा, अब आपने क्वेश्चन पूछा मेरे से, आप पूछ सकते हो आप मेरे से कि सर क्या ट्राई और कैच अगर हम नहीं लगाते हैं, मान लीजिए हटा दिया, तो क्या एक्सेप्शन ऑकर होता है या नहीं होता है? बिल्कुल होता है। क्या एक्सेप्शन का ऑब्जेक्ट बनता है या नहीं बनता है? बिल्कुल बनता है, है ना। एक्सेप्शन का ऑब्जेक्ट भी बनता है, एक्सेप्शन ऑकर भी होता है, बट उस एक्सेप्शन की हैंडलिंग नहीं होती है, क्योंकि आपने करस्पॉन्डिंग कैच ब्लॉक यूज नहीं करा। करस्पॉन्डिंग कैच ब्लॉक यूज करना जरूरी है। तो ट्राई कैच लगाने से क्या एडिशनल फायदा मिल जाता है? ट्राई कैच लगाने से फायदा मिल जाता है कि जो एक्सेप्शन के टाइप को चेक करके उसका ऑब्जेक्ट बनाया जाता है, उस ऑब्जेक्ट को, उस ऑब्जेक्ट को हम अपने कैच ब्लॉक के एक वेरिएबल में होल्ड कर लेते हैं, जिस वेरिएबल का नाम है आर। तो यहाँ पे आर क्या है, आर क्या है, आर क्या है, हमारा एक वेरिएबल है, और उसका टाइप क्या है यहाँ पे, अर्थमेटिक एक्सेप्शन, समझे। तो इसीलिए मैंने अर्थमेटिक एक्सेप्शन लिखा। अगर मैं अर्थमेटिक एक्सेप्शन नहीं लिखता तो, या आप ऐसा भी क्वेश्चन पूछ सकते हो कि सर अगर मान लीजिए हमारे पास एक ऑब्जेक्ट मतलब एक्सेप्शन आया अर्थमेटिक और कैच के अंदर हमने लिख दिया नल पॉइंटर, तो फिर क्या होगा? ऐसे भी तो सिचुएशन हो सकते हैं। अगर ऐसा सिचुएशन होगा तो उस केस में लगा के देख लो, आप यहाँ लिख दो नल पॉइंटर एक्सेप्शन और यहाँ पे आया एक्सेप्शन अर्थमेटिक, यहाँ लिख दिया नल पॉइंटर, फिर प्रोग्राम का जो नॉर्मल फ्लो है वो मेंटेन नहीं हो पाएगा, क्योंकि एक्सेप्शन आया बट आपने उसको हैंडल नहीं करा, कैच नहीं करा। ठीक है, ये देखो प्रोग्राम का नॉर्मल फ्लो मेंटेन नहीं हुआ, एक्सेप्शन आया, ऑब्जेक्ट बना, लेकिन उसका करस्पॉन्डिंग कैच नहीं मिला, यानी कि वो वाला कैच ब्लॉक नहीं मिला जिसमें अर्थमेटिक एक्सेप्शन को होल्ड करा जा रहा है। अच्छा, इसीलिए पता है सारी, सारी एक्सेप्शन क्लासेस का पेरेंट कौन है, एक्सेप्शन है। तो अगर मैं ये लिख दूं एक्सेप्शन, तो इन सबका तो पेरेंट है ना, तो भैया ऐसा भी लिखा जा सकता है। इसको लिखने से क्या फायदा होगा, एक्सेप्शन रूट क्लास है तो पेरेंट का ऑब्जेक्ट बना अर्थमेटिक का और रेफरेंस वेरिएबल एक्सेप्शन का, तो इसका ऐसा काम हो सकता है किसी चाइल्ड के ऑब्जेक्ट को पेरेंट के रेफरेंस में होल्ड करा जा सकता है, तो बिल्कुल होल्ड करा जा सकता है, जो आप यहाँ देख सकते हो। ऑब्जेक्ट बना किसी चाइल्ड क्लास का और रेफरेंस वेरिएबल हमने बना दिया पेरेंट का। चाइल्ड क्लास कौन है, अर्थमेटिक एक्सेप्शन, पेरेंट क्लास कौन है, एक्सेप्शन। तो अर्थमेटिक के ऑब्जेक्ट को किसके वेरिएबल में होल्ड करा जा रहा है, एक्सेप्शन में, है ना। तो ऐसा हो सकता है। एक्सेप्शन लिखने से पता है क्या फायदा है कि अगर आपके प्रोग्राम में एक्सेप्शन के अंदर आने वाले किसी भी एक्सेप्शन, कोई भी टाइप का एक्सेप्शन आएगा तो इस कैच में हैंडल हो ही जाएगा।
समझे? इसको हटा देता हूँ मैं, अर्थमेटिक लगा देता हूँ। पहले बताओ इतनी बात समझ में आई या कुछ क्वेश्चन पूछना है? कोई क्वेश्चन पूछना है? समझ में आ रही है? अभी कोई क्वेश्चन पूछना है आप लोगों को कि नहीं समझ में आ रहा है? हम्म, कहाँ चले गए?
सर मैं ये पूछ रहा था, मतलब किसी भी लाइन में कहीं पर भी एक्सेप्शन आता है, उसको क्या वो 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 किसी भी लाइन में एक्सेप्शन आता है, हमको लगता है यहाँ पर एक्सेप्शन आ सकता है, वहाँ पर ट्राई लगाएँगे।
हाँ हाँ। हम्म।
हाँ सर।
यस, बिल्कुल सही बात है।
और और सर वहाँ पर एक्सेप्शन जो आता है, जेवीएम जो एक्सेप्शन को क्या करता है, ऑब्जेक्ट का फॉर्म में लेता है।
उस एक्सेप्शन के टाइप को चेक करता है, देन उस एक्सेप्शन का ऑब्जेक्ट बना देता है।
हाँ। अच्छा, तो मतलब उसका टाइप चेक करता है किस टाइप का एक्सेप्शन आ रहा है, और जेवीएम उसका ऑब्जेक्ट बनाया जाता है उसी टाइप का, जिस टाइप का एक्सेप्शन है।
हाँ। हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
और उस ऑब्जेक्ट को उस ऑब्जेक्ट को थ्रो कर देते हैं हम लोग। वो थ्रो जेवीएम।
ये हम नहीं करते हैं, ये सारा काम, ये, ये सारा काम जेवीएम ही करता है। एक्सेप्शन का टाइप को चेक करना, उसका ऑब्जेक्ट बनाना, फिर उस ऑब्जेक्ट को प्रोग्राम में फेंकना।
अच्छा। हाँ। अच्छा, तो सर जेवीएम थ्रो कर दिया, और सर वो अब वो ऑब्जेक्ट सब सब क्लास का पेरेंट क्लास आ गया सर, एक्सेप्शन एक्सेप्शन सारे क्लास का पेरेंट क्लास है, तो चाइल्ड क्लास का हम ऑब्जेक्ट को पेरेंट क्लास में डाल दिए।
हाँ। हाँ।
हाँ।
हाँ हाँ।
और और हम क्या करते हैं, और हम आ, इसको वहाँ पर डालने से सर हम पेरेंट क्लास को कॉल करते हैं, चाइल्ड क्लास का एक्सेप्शन शो करता है। यहाँ पर हो रहा है sir data overriding, method overriding, method overriding.
हम्म हम्म। Method overriding नहीं बोलो, आप कास्टिंग कर रहे हैं ना यहाँ पे।
हाँ हाँ, अब अब काफी।
चाइल्ड का ऑब्जेक्ट पेरेंट के रेफरेंस में रख रहे हैं। हाँ
तो सर तो वो फिर सर शो कैसे कराएगा सर ये, मतलब आ, चाइल्ड क्लास का ये एक्सेप्शन ये है बोलकर चाइल्ड क्लास का मेथड शो करेगा ना वो सर, प्रिंट स्क्रीन।
<clears throat> ठीक है, अब आप आ, म्यूट करिए, मैं बताता हूँ। देखिए होता क्या है कि जब भी प्रोग्राम के अंदर कोई भी एक्सेप्शन आ रही है ना, एक्सेप्शन के टाइप को चेक करा गया, एक्सेप्शन का ऑब्जेक्ट बनाया गया और उस एक्सेप्शन के ऑब्जेक्ट को बना के एक वेरिएबल मतलब प्रोग्राम में फेंका गया, और हमारे प्रोग्राम में उस एक्सेप्शन के ऑब्जेक्ट को अगर हम रिसीव कर लेते हैं, जैसे हमने आर वेरिएबल में रिसीव कर लिया, ठीक है, तो इस आर वेरिएबल को अगर हम प्रिंट करा लें system dot out dot print L में इसको प्रिंट करा दें, तो क्या उस एक्सेप्शन का ऑब्जेक्ट प्रिंट करा के दिखाएगा? नहीं, उसका ऑब्जेक्ट नहीं प्रिंट करा के दिखाएगा, क्योंकि इन्होंने टू स्ट्रिंग को ओवरराइट कर रखा है, इसीलिए वहाँ टाइप ऑफ एक्सेप्शन को प्रिंट करा के, ठीक है, और इस पर्टिकुलर एक्सेप्शन को हम मान लेंगे कि हैंडल हो गया, हैंडल हो गया और रेस्ट ऑफ कोड हमारा मेंटेन हो जाएगा। देखिए जरा, यहाँ पे हमने लिखा टेन, फिर लिखा हमने ज़ीरो। अब प्रोग्राम को चलाया तो आप देख सकते हो कि सम आ गया। और डिवाइड में जो डिवाइड बाय जीरो एक्सेप्शन आई, उसके पीछे कहानी क्या है कि एक्सेप्शन यहाँ पे ऑकर हुआ और एक्सेप्शन के आते ही एक्सेप्शन का ऑब्जेक्ट बना, उस ऑब्जेक्ट को एक वेरिएबल में होल्ड करा गया, देन उसको प्रिंट करा लिया गया। अगर इसे प्रिंट ना कराया जाए ना तो कुछ भी नहीं प्रिंट होगा, इसलिए हम प्रिंट नहीं कराएंगे और आपको दिखाते हैं। ठीक है, यहाँ पे हम इसे चलाते हैं तो <clears throat> ये देखिए कुछ भी नहीं प्रिंट हुआ है ना। तो और, और कोई ज़रूरी नहीं कि आर को ही प्रिंट करें, आर की जगह पे system dot out dot print L में हम एंड यूज़र को मैसेज देंगे कि you are dividing, dividing by zero, ऐसे करके हम मैसेज दे सकते हैं, है ना। तो ये मैसेज उसके पास पहुंच जाएगा, ये देखिए। ठीक है, तो इसका मतलब एक्सेप्शन हैंडलिंग में हमें क्या करना होता है, एक्सेप्शन हैंडलिंग में हमें बस यही देखना होता है, पहला काम तो ट्राई कैच लिखना है, पहला तो ट्राई लिखना है, ट्राई वहाँ लिखना है जहाँ एक्सेप्शन आने के चांसेस हैं। हमने मान लीजिए उसको ट्राई में लिख दिया, अब जिस स्टेटमेंट को हमने ट्राई में लिख दिया और एक्सेप्शन आ गया तो उस एक्सेप्शन के करस्पॉन्डिंग हमें कैच बनाना होता है। ठीक है, कैच बना लिया, एक्सेप्शन आया और हैंडल हो गया। अगर एक्सेप्शन यहाँ पे कैच ब्लॉक में कैच हो गया उसके करस्पॉन्डिंग टाइप को चेक करके, हमारा काम खत्म हो गया, क्योंकि एक्सेप्शन हैंडलिंग में हमें बस ट्राई और कैच ही यूज करना है, बाकी सारा काम जेवीएम खुद ही करता है। क्या करता है, एक्सेप्शन के टाइप को चेक करता है, एक्सेप्शन के टाइप को चेक करके उसका ऑब्जेक्ट बनाता है और उसके ऑब्जेक्ट को बना के करस्पॉन्डिंग एक्सेप्शन कैच के अंदर ले आके फेंक देता है और उसको हम बस रिसीव कर लेते हैं, हैंडल। तो हम एक्सेप्शन को हैंडल करने के लिए इसका मतलब हम कैच करते हैं बस और कुछ नहीं करते हैं। ठीक है, अगर उसको टाइप नहीं मिलेगा तो फिर दिक्कत हो जाएगी। तो इसीलिए क्या है ना, सिक्योरिटी के लिए हम एक्सेप्शन वाला लगा देते हैं कि भैया चाहे वो अर्थमेटिक आए, चाहे नल पॉइंटर आए, चाहे नंबर फॉर्मेट आए, एक्सेप्शन में हैंडल हो ही जाएगा और प्रोग्राम हमारा चल ही जाएगा। तो ये होता है एक्सेप्शन हैंडलिंग का कंसेप्ट। ये देखिए टेन डिवाइड बाई जीरो या जीरो लिखते हैं, देखिए।